हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में बात करेंगे दो Breakout Sector. वो दो Breakout Sector कौन से हैं उससे पहले आप यहाँ पर निफ्टी का चार्ट देखिए कि जैसे हमने आपके साथ डिस्कस किया था, लगातार बार बार एक ही बार डिस्कस कर रहा था कि निफ्टी में भी क्रैश नहीं आएगा, जस्ट एक नॉर्मल करेक्शन है। और जब यहाँ पर अठारह, सॉरी, उन्नीस दो सौ तीन सौ के पास सब क्रैश क्रैश की बात कर रहे थे, तो मैंने आपको कहा कि क्रैश नहीं आएगा और आपको पूरा एक्सप्लेन किया था कि चार्ट पर क्या सिनेरियो देखने को मिलता है, क्या कैंडल फॉर्मेशन देखने को मिलता है जब क्रैश आने वाला होता है या क्रैश के सिग्नल हमें मिलते हैं। तो आपको एक्सप्लेन किया था कि क्रैश के कोई सिग्नल नहीं है, जस्ट एक करेक्शन है और कि निफ्टी एक बार जरूर पहले ऊपर जाएगा अगर क्रैश आना भी है तो। तो वैसा ही देखिए, इसने वीकली क्लोजिंग हमें उन्नीस दो सौ के नीचे नहीं दी और हम पहले उन्नीस पाँच सौ तक पहुँच चुके हैं। तो ये कंटिन्यू ट्रेंड अभी शायद और रह सकता है और ऊपर हम ये उन्नीस सात सौ आठ सौ तक एक बार जा सकते हैं। तो अगर आपको देखिए चार्ट रीडिंग आती है, पूरा एक्सप्लेन आपको समझ आता है, तो फिर आप कभी भी जैसे सोशल मीडिया की बातों में नहीं आओगे। आप सिर्फ चार्ट पे ध्यान दोगे कि ये चार्ट क्या बोल रहा है, चार्ट के अकॉर्डिंग आप अपना प्लान सेटअप कर सकते हो। तो इसलिए चार्ट रीडिंग सीखनी बहुत जरूरी है, चार्ट रीडिंग को सीखते रहिए। और अब बात करते हैं Breakout Sector की। तो जो फर्स्ट Breakout Sector है वो है देखिए निफ्टी आईटी। निफ्टी आईटी है। वैसे तो अगर आपको देखिए ध्यान होगा, अगर आप पुराने फॉलोअर हो तो मैं उनको बता देता हूं कि मैंने यहाँ पर आपको बॉटम identify ये कर दिया था कि ये बॉटम बन चुका है। जो पुराने फॉलोअर देख रहे हैं रेगुलर वीडियो तो कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि जो न्यू फॉलोअर होंगे जो आज वीडियो देख रहे होंगे तो बोलेंगे कैसे प्रूफ। तो आप पुरानी वीडियो जाके देख सकते हो, या तो मेहनत कीजिए पुरानी वीडियो देखिए, या फिर जो पुराने फॉलोअर हैं तो वो बता दीजिए कि ये हमने identify किया और आपको बार बार बोला है कि यहाँ से बाय करो बाय करो। क्योंकि देखिए क्या होता है कि जैसे अभी एक आ, कमेंट कर रहे थे आज सुबह कि सर निफ्टी मेटल में ब्रेकआउट आ गया या उसमें ब्रेक, तो मैं क्या वन ईयर के लिए स्टॉक ले लूँ? देखिए जब आपने वन ईयर के लिए स्टॉक लेना होता है तो आप ब्रेकआउट देखने की जरूरत नहीं होती, आपको identify करना होता है बॉटम, और बॉटम से जब मोमेंटम बनना स्टार्ट होता है तब आपको वहां पर बाय करना होता है। अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना होता है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए कभी भी ब्रेकआउट मत देखिए। जैसे देखिए अब क्या है कि जब यहाँ पर ये प्राइस था या यहाँ पर प्राइस था तब सब लोगों को निफ्टी आईटी में कोई इंटरेस्ट नहीं था। सारे लोग कह रहे थे कि इसकी अर्निंग नहीं हो रही, इसके ये बैड न्यूज है, ये न्यूज है, सब कुछ। बट आपको एक चीज और बता देता हूं आज कि बॉटम कब बनता है। बैड न्यूज के बीच में ही किसी स्टॉक का या सेक्टर का बॉटम बनता है। दोबारा फिर रिपीट कर देता हूं, आप कभी भी देख लेना, किसी भी कोई स्टॉक को उठा के देख लो, स्टॉक का या सेक्टर का बॉटम तब बनता है जब वहां पर बैड न्यूज सब तरफ, चारों तरफ न्यूज बैड चल रही होती है, कोई उसको रिटेलर हाथ लगाने को रेडी नहीं होता है, वहीं पर बॉटम आता है। क्यों? उसका लॉजिक ये होता है कि जब ये देखिए, जब क्योंकि जो बड़े प्लेयर होते हैं वो यहाँ पर देखिए कि उन्होंने देख लिया कि ये चीज तो ठीक है, अभी प्राइस ऑलरेडी नीचे आ गया, डिस्काउंट आ गया, वो आगे का सिक्स मंथ वन ईयर की प्रोडक्शन लेके चलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर, यहाँ पर सब लोग बुलिश थी कि ये प्राइस और ऊपर जाएगा, निफ्टी आईटी यहाँ पर और ऊपर जाएगा, बट क्या हुआ, प्राइस नीचे आ गया, क्योंकि वो आगे की प्रिडिक्शन लेके चलते हैं, आगे रिजल्ट कैसे आएंगे, आगे क्या सिनेरियो बनेगा ग्लोबल में या अपने इंडिया मार्केट में, तो उसके कारण वहां पर बाई करते हैं। और दूसरी बात, उनको बड़ी क्वांटिटी में माल चाहिए होता है, तो बड़ी क्वांटिटी में उनको माल कब चाहिए, कब मिलेगा, जब वहां पर बड़ी क्वांटिटी में कोई सेल कर रहा होगा, रिटेलर सब सेल कर रहे होंगे, तभी उनको बड़ा माल मिलेगा। और उन्होंने देखिए कितना एक्युमुलेशन किया, यहाँ पर एक्युमुलेशन किया, यहाँ किया, यहाँ पर किया, तीन बार जब भी प्राइस नीचे आया तीनों बार उन्होंने बाइंग करी, प्राइस को ऊपर लेके गए। तो अभी फाइनली ब्रेकआउट आया है, तो ब्रेकआउट अगर आ गया है तो फिर भी मैं यही कहूंगा कि आपको डिप में बाई कीजिए, डिप में ही बाई कीजिए, ब्रेकआउट को देखकर एकदम से एग्रेसिव मत होइए। जैसे देखिए इसी सेक्टर के अगर जैसे मैं बात करूं तो एक जैसे मैं आपको बार बार कह रहा था इन्फोसिस लीजिए, क्योंकि अगर आप देखोगे आपको एग्जांपल मिलेगा, क्योंकि जो मैं आज आपको वीडियो शेयर कर रहा हूँ प्योरली लर्निंग पर्पज से शेयर कर रहा हूँ, सो that कि इन फ्यूचर में आप खुद से भी identify कर सकें। यहाँ पर आप देखिए कि ये जब इसके रिजल्ट आ गए थे, बैड रिजल्ट आए थे, बट वहीं पर इसका बॉटम बन गया, क्योंकि यहाँ पर सब लोग जब बैड रिजल्ट आए चारों तरफ ये हो गया कि रिजल्ट खराब आ गया, ये हो गया, वो हो गया, अब तो ये स्टॉक गया गया, ये स्टॉक तो नीचे जाएगा, बट वहीं से देखिए बॉटम बना और वहीं पे बड़े प्लेयर ने फिर से माल बाई किया। वॉल्यूम आप देखिए, क्योंकि रिटेलर वहां निकल जाता है, क्योंकि वो इतना पेशेंस नहीं रख पाता, वो बस पैनिक में आ जाता है, जैसे टीवी पर सोशल मीडिया में चारों तरफ सुनाई देता है वो बस उसी की बातों में आ जाता है। और दोबारा फिर देखिए रिजल्ट खराब आए, फिर से देखिए प्राइस यहाँ से धीरे धीरे प्राइस ऊपर चला गया। तो वही बात आ जाती है कि जिसको बड़े प्लेयर को माल चाहिए वो नीचे से identify करता है, और दूसरी बात वो आगे की प्रिडिक्शन करता है कि आगे क्या होगा, आगे रिजल्ट, क्योंकि ये तो रिजल्ट आ गए, यहाँ तो देखिए ये दस पंद्रह परसेंट डाउन मूव मिल गया, तो जो एक बार न्यूज हो गया वो डिस्काउंट हो गया ऑलरेडी। अब आगे की प्रिडिक्शन क्या है कि अगले क्वार्टर के रिजल्ट कैसे आएंगे, वो मार्केट identify करता है, उस बेस पर प्राइस मूव करता है, उस बेस पर बड़े प्लेयर एंट्री करते हैं। तो निफ्टी आईटी पे ब्रेकआउट, निफ्टी अगर आईटी का अब टारगेट की बात करें तो टारगेट अगर बात करें तो वीकली चार्ट ओपन करते हैं यहाँ पर। तो अब नेक्स्ट टारगेट ये रहने चाहिए जो है छत्तीस छह सौ का, ये अभी निफ्टी आईटी के ये आपका टी वन रहेगा। बट मैं फिर से कहूंगा कि अगर आपको नीचे मिल जाता है दोबारा फिर ये अट्ठाईस उनतीस हजार के लेवल के आसपास, वहां पर भी आप बाय करके चलिए, डिप में बाय कीजिए, एकदम से सारी क्वांटिटी मत कीजिए, सो that कि अगर मान लीजिए करेक्शन आती है तो फिर आप वहां पर कैपिटल आपके पास बचे नहीं। और सेक्टर में भी आप देखो तो ये टू हंड्रेड ई एम ए के अपने आसपास, फिर इसके आसपास ही इसने बॉटम बनाया। अब दूसरा सेक्टर की बात करते हैं।
निफ्टी मेटल, तो निफ्टी मेटल में देखिए, ये अगर आपको याद होगा तो बार बार जब ये देखिए प्राइस यहाँ पर था, मैं आपको कहा था कि ले लीजिए ले लीजिए, बार बार आपको टाटा स्टील, एनएमडीसी, सेल, हिंदाल्को सब आपको बार बार रिकमेंड किए। अभी अगर हिंदाल्को का आप चार्ट देखोगे तो यहाँ पे आप देखिए, जब ये प्राइस नीचे फॉल जा रहा था और यहाँ पर प्राइस था, तब सब लोग इसमें क्या रहा, यहाँ पर बैड न्यूज भी था, यहाँ पर इसमें बैड न्यूज भी चल रहा था और सब कह रहे थे कि ये तो गया, अब नीचे जाएगा और नीचे जाएगा। बट वहीं से आप देखिए कि इसका बॉटम बना और मैंने आपको ट्विटर पर भी चैनल ये डाला था हिंदाल्को का। आप चाहे यहाँ पर ये जो मेरा फ्री टेलीग्राम चैनल है trader vishal sharma, यहाँ पे हिंदाल्को का डाल देना, आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि मैंने आपको कब ये रिकमेंड किया था, कब इसका आपको चार्ट शेयर किया था। तो मैंने ट्वीट पे भी शेयर किया था और ट्वीट पर उस टाइम कह रहे थे कि ये सब एक बाउंस है, कुछ नहीं होगा, वापस प्राइस नीचे आएगा, बट आपके सामने रिजल्ट आपके सामने है। तो अभी इस लेवल पर मैं बिल्कुल नहीं बोलूंगा कि अभी आप ऐसे बाई कीजिए, तो डिप मिलेगा तो डिप में ही बाई कीजिए अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर हैं या पोजिशनल इन्वेस्टर हैं। फॉर एग्जांपल आप एक और एग्जांपल देखिए, जैसे केमिकल सेक्टर का एग्जांपल देखिए, एसआरएफ का डेली का चार्ट देखिए, ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया था जब ये कैंडल बन गई थी देखिए, और मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि हमने ऑलरेडी इसको बाई कर लिया है, बाईस सौ तीस के लेवल पर ऑलरेडी बाई किया है, और जो हमारा फर्स्ट टारगेट था टू फाइव डबल जीरो का, उसके हम ऑलमोस्ट अचीव कर चुके हैं। तो यही टारगेट था इसके, वहां पर हम पहुंच चुके हैं। बट अभी क्या है कि अभी सारे आपको देखने को मिलेगा कि एसआरएफ को सब लोग रिकमेंड करेंगे, ये मेटल को सब रिकमेंड करेंगे, IT को सब रिकमेंड करेंगे, क्योंकि देखिए ब्रेकआउट identify करना इजी है। क्या है कि एक ट्रेंड लाइन के ऊपर जा रहा है, एक लाइन के ऊपर चला गया तो इजी है, बट वहां पर ट्रैप भी हो जाता है। तो आप यहाँ पे देखिए, ये जब एसआरएफ में यहाँ ब्रेकआउट आया, यहाँ ट्रैप हुई, प्राइस नीचे आ गया, इस लाइन के ऊपर गया, प्राइस नीचे आया। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पर इसके ऊपर गया, ट्रैप हुए, फिर प्राइस नीचे आ गया। तो ब्रेकआउट कोई ऐसा आ, मंत्र नहीं है कि ब्रेकआउट आ गया तो बस सेंटर सेंटर आपको वो ऊपर ही चलता जाएगा। ब्रेकआउट कई बार फेल भी होते हैं, प्राइस नीचे आता है, तो इसलिए बेटर रहता है कि अगर आप बॉटम identify, बॉटम फिशिंग करके अगर आप किसी भी स्टॉक्स में, इंडेक्स में अगर घुसते हो, उसमें एंट्री करते हो तो बहुत बढ़िया रहता है, आपको रिस्क रिवॉर्ड बड़ा मिलता है। अदरवाइज ब्रेकआउट के बाद भी आप देखते हो प्राइस तो नीचे आ जाता है, लोग होल्ड करते रहते हैं और फिर उनको रिवॉर्ड उतना नहीं मिलता है। तो अगर आपको ज़्यादा रिवॉर्ड चाहिए, ज़्यादा Profit चाहिए और साथ में अगर आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट करते हो तो बॉटम बनने के बाद जैसे आपको बॉटम identify होता है तो बॉटम बनने से जैसे मोमेंटम स्टार्ट होता है वहीं पर बाय करना स्टार्ट कीजिए, ब्रेकआउट की वेट मत कीजिए।
मैंने आपको कई बार ये चीज़ एक्सप्लेन किया है, बट अगर आप थोड़ा और इसको डीपली चाहते हो, बिल्कुल एग्जैक्टली एक प्रोफेशनल प्रो ट्रेडर बनना चाहते हो या इन्वेस्टर बनना चाहते हो, तो आप ये जो हमारा कोर्स है zero will become master trader, आप इसको एनरोल कर सकते हो। कोई आपको फोर्सफुली नहीं है, लेकिन अगर आप खुद से सेल्फ इंडिपेंडेंट बनना चाहते हो तो ये आप जरूर एनरोल कर सकते हो। ये हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट में पिन हुआ मिल जाएगा। आप लिंक पर क्लिक करके और इसमें इसको लिंक पर क्लिक कीजिए, ये आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हो। ऐप का डाउनलोड करने का कोई चार्ज ही नहीं है, वहाँ पे आप इसको चेकआउट कीजिए। इसमें देखिए कितनी वीडियोज़ हैं, कितना क्या उसमें टाइम फ्रेम है, और इसमें रिकॉर्डेड वीडियो भी रहती है। साथ में इसमें आपको वीकेंड पर जब क्वेरी सेशन भी रहते हैं तो क्वेरी सेशन में हम आपके साथ वीकेंड पर या वीक के बीच में भी कभी भी आपके साथ क्वेरी ले लेते हैं। अगर आप स्पेशल बोलते हो तो स्पेशल भी सेशन हम कर लेते हैं क्वेरी सेशन के लिए। वैसे तो उसमें ऑलरेडी इतनी वीडियोज़ हैं कि आपको सब कुछ समझ आ जाएगा, लेकिन उसके बाद भी हम क्वेरी सेशन लेते हैं जब तक आपको अच्छे से समझ नहीं आता, कभी भी आप क्वेरी सेशन ले सकते हो। तो आज की वीडियो में गाइस इतना ही था कि आपको ये Breakout Sector के साथ साथ आपको ये भी मैंने एक्सप्लेन किया कि बॉटम जब identify होता है तो बॉटम से बाई कीजिए और वही आप उस चीज़ को सीखिए। ब्रेकआउट तो सारी दुनिया करती है। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, ढेर सारा शेयर कर देना, और चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।